आप देख पा रहे होंगे कि आज मैं अमरूद के बगीचा में मौजूद हूँ, जो जहाँ बहुत सारे अमरूद लगे हुए हैं। ये बहुत जल्दी फल देने लगे हैं। इसकी वजह यह है कि ये समय समय से सिंचाई, गुड़ाई और खाद पानी पाते रहें, इस वजह से ये जल्दी फलने लगे हैं। अभी इनको तकरीबन तीन साल ही लगाए हुए, लेकिन देखो आप कितने ज़्यादा फले हुए। इनसे ये फ़ायदा होता है कि नीचे जानवरों के लिए घास हो जाती है और इनमें चिड़िया भी निवास कर लेती हैं और इन्वायरमेंट भी अच्छा रहता और दो बार ये टाइम में वो अमरूद देता है, एक ठंडी के टाइम में और एक बारिश के टाइम में। अभी ये जो टाइम है तो इसमें अभी ये बारिश के टाइम में फलेंगी, जैसे कि देख पा रहे हैं छोटी छोटी अमरूद लगी हुई है और ये कुछ दिनों बाद बड़ी हो जाएँगे और पक जाएँगे तो बहुत ही बेहतरीन फलती हैं और बहुत ही बड़ी हो जाती हैं। इसके सिंचाई के लिए हमने व्यवस्था की है। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सोलर पंप लगा हुआ है जो कि रेगुलर इनके सिंचाई के काम में आता है और जब धूप निकलती है तो इसको हम ऑन कर देते हैं और ये लगातार पानी देता रहता है जब तक धूप ख़त्म नहीं हो जाती। इसके साथ साथ इसका ये फ़ायदा होता है कि इसमें डेली सिंचाई होती है तो यहाँ इन्वायरमेंट ठंडा रहता है, ज़्यादा गर्मी नहीं लगती। जब हमें टहलना होता है तो हम यहाँ अंदर आ जाते हैं और बढ़िया घूम लेते हैं। यहाँ आप सुन पा रहे होंगे कि चिड़िया जैसे चहक रही हैं और उनके घोंसले भी यहीं बनाए रखती हैं और यहीं रात में भी निवास कर लेती हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर और भी ऐसी वीडियो आपको देखनी हो तो ज़रूर हमें कमेंट पर बताएँ। Thank you so much for watching.